गिन्ति की पुस्टक अध्याय आठ दिवट के बारने की रीती. फिर यहवा ने मुसा से कहा, हारुन को समझा कर यह कहा, कि जब जब तू दिपकों को बारे तब तब सातो दिपक का प्रकाश दिवट के सामने हो. निदान हारुन ने वैसा ही किया, अर्थात जो आग्या यहवा ने मूसा को दी थी, उसी क्यानुसार उसने दिपकों को बारा, कि वे दिवट के सामने उजियाला दे, और दिवट की बनावट यह थी, अर्थात यह पाएस लेकर फूलों तक गढ़े हुए सोने का बनाया गया जो नमुना यहवा ने मूसा को दिखलाया था, उसी क्यानुसार उसने दिवट को बनाया, लेवियों के नियुकत होने का वर्नन, फिर यहवा ने मूसा से कहा, इस्राइलियों के मध्यमे से लेवियों को अलग लेकर शुद्ध कर, उन्हें शुद्ध करने के लिए तु ऐस कर कि पावन करने वाला जल उन पर छिड़क दे, फिर वे सरवांग मुंडन कराए और वस्त्रद होए और वे अपने को स्वच्छ करे, तब वे तेल से सने हुए मैदे के अन्नबली समेत एक बच्छडा ले ले, और तु पापबली के लिए एक दूसरा बच्छडा लेना, और तु लेवियों को मिलापवाले तंबू के सामने समीप महुचाना, और इस्राइलियों की सारे मंडली को इकटा करना, तब तु लेवियों को यहवा के आगे समीप ले आना, और इस्राइली अपने अपने हाथ उन पर रखे, तब हारुन लेवियों को यहवा के सामने इस्र प्लाए हुई भेट करके और पन करे कि वे यहवा की सेवा करने वाले ठेरे और लेविय अपने अपने हाथ उन बच्चडों के सिरोपर रखे तब तु लेवियों के लिए प्रायस चित्त करने को एक बच्चडा पाप बली और दुसरा होम बली करके यहवा के लिए चड़ान और लेवियों को हारुन और उसके पुत्रों के सनमुख खड़ा करना और उनको हिलाने की भेट के लिए यहवा को अरपन करना और उन्हें इस्राइलियों में से अलग करना सो वे मेरे ही ठेरेंगे और जब तु लेवियों को शुद्ध करके हिलाई हुई भेट के लिए अरपन कर चुके उसके बाद वे मिलापवाले तंबू संबंदी सेवा टहल करने के लिए अंदर आया करें क्योंकि वे इस्राइलियों में से मुझे पूरी रिती से अरपन किये हुए हैं मैंने उनको सब इस्राइलियों में से एक एक स्त्री के पहलोठे की संती अपना कर लिया है। इस्राइलियों के पहलोठे चाहे पूरुष के हो चाहे पश्यू के सब मेरे हैं क्योंकि मैंने उन्हें उस समय अपने लिए पवित्र ठहराया जब मैंने मिस्र देश के सब पहल उन्हें लेकर मैंने हरुन और उसके पुत्रों को इस्राइलियों में से दान करके दे दिया है कि वे मिलाप वाले तंबु में इस्राइलियों के निमित सेवकाई और प्रायस्चित किया करें। कहीं ऐसा न हो कि जब इस्राइली पवित्रस्थान के समी पाए तब उन पर कोई महाविपत्ती आपड़े। लेवियों के विशे यहोवा की यह आग्या पाकर, मुसा और हरुन और इस्राइलियों की सारी मंडली ने उनके साथ ठीक वैसा ही किया। लेवियों ने तो अपने को पाप से पावन किया, और अपने अपने वस्तरों को धोड़ाला, और हरुन ने उन्हें यहोवा के सामने हिलाए हुई भेट के निमित्त अरपन किया, और उन्हें शुद्ध करने को उसके लिए प्रायश चित्त भी किया, और उसके बाद लेव यहवा ने मूसा को लेवियों के विशे दी थी, उसी के अनुसार वे उनसे व्यवार करने लगे। फिर यहवा ने मुसा से कहा जो लेवियों को करना है वह यह है कि 25 वर्ष की अवस्ता से लेकर उससे अधिक आयू में वे मिलापवाले तंबु संबंदी काम करने के लिए भीतर उपस्तित हुआ करें और जब पचास वर्ष के हो तो फिर उस सेवा के लिए न आए और न काम कर परन्तु वे अपने भाई बंधों के साथ मिलापवाले तंबु के पास रक्षा का काम क्या करें और किसी प्रकार की सेवकाई न करें लेवियों को जो जो काम सवपे जाए उनकी विशे तू उनसे ऐसा ही करना